जादुई हरा धनिया। एक बार की बात है, एक गांव में रामू और श्यामू नाम के दो भाई अपनी पत्नियों के साथ एक ही घर में रहते थे। रामू व्यवहार में बहुत ही सीधा था और श्यामू और उसकी पत्नी सुमन उतने ही चालाक थे। सुनो जी, मुझे तो लगता है पिताजी के पास ना अब ज्यादा समय नहीं बचा है। यही समय आप उनसे ना जमीन जायदाद की बात कर लीजिए। हाँ भाग्यवान, तुम सही कह रही हो, चलो उनसे चलकर बात करते हैं। रामू और उसकी पत्नी मीना पिताजी की सेवा कर रहे थे क्योंकि उनके पिता की तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी। पिताजी, मैं डॉक्टर को बुलाकर लाता हूँ, मुझे आपकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब लग रही है। अरे <laughs> नहीं नहीं बेटा, अब डॉक्टर को बुलाने का कोई फायदा नहीं है। लगता है अब मेरा समय बहुत नजदीक है। ऐसा मत बोलिए पिताजी, सब कुछ ठीक हो जाएगा, आपको कुछ नहीं होगा। पिताजी, मुझे आपसे जरूरी बात करनी है। वो जो हमारे खेत हैं, आपके जाने के बाद किसको कितना हिस्सा मिलेगा, मतलब पता तो होना चाहिए ना पिताजी। भैया, आप ये कैसी बातें कर रहे हो? पिताजी की तबीयत इतनी खराब है और आप ये सब बातें लेकर बैठ गए हो। क्या ये बात करने का सही समय है? अरे नहीं रामू, श्यामू बिल्कुल सही कह रहा है। मेरे पास पांच बीघा जमीन है, वो तुम दोनों आधी आधी जमीन आपस में बांट लेना। और रामू, श्यामू तुम्हारा बड़ा भाई है और तुम्हें इसकी सारी बातें माननी है। दोनों भाई प्यार से साथ में रहना, कभी भी तुम दोनों के बीच में झगड़ा नहीं होना चाहिए। रामू के पिताजी कुछ देर के बाद अपना दम तोड़ देते हैं। रामू और उसकी पत्नी अपने पिता को देखकर खूब रोते हैं। अपने पिता के अंतिम संस्कार के कुछ दिन बाद ही श्यामू अपने भाई रामू के साथ जमीन का बंटवारा कर लेता है। अरे रामू, मैंने ये लकीर खींच दी है। इस लकीर के उधर तेरी जमीन है और इस लकीर के इधर सारी मेरी जमीन है, और तू इस पर आराम से खेती करना। भैया, मगर ये तो बहुत कम है और ये जमीन का हिस्सा तो उपजाऊ भी नहीं है। ये तो गलत है ना भैया? अरे कैसी बातें कर रहा है, हमारे पिताजी भी तो सारी जमीन पर खेती करते थे। उपजाऊ नहीं है तो क्या हुआ, उसको उपजाऊ बनाया जा सकता है। वैसे भी तुम्हें याद है ना पिताजी ने क्या कहा था, तुम्हें मेरी सारी बातें माननी होगी। श्यामू चालाकी से खेत के लिए सारी जमीन अपने पास रख लेता है और जमीन का कुछ हिस्सा रामू के नाम कर देता है।
आपके बड़े भाई आपके सीधेपन का फ़ायदा उठा रहे हैं। भला इस बंजर ज़मीन पर हम कैसे खेती करेंगे जी?
मीना, तुम ही बताओ मैं क्या करता? पिताजी आखिरी समय कहते हुए गए थे कि मुझे अपने बड़े भाई की हर बात माननी है। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो पिताजी की बात का मान न रहता।
आप कितने अच्छे इंसान हो, अपने पिताजी की बात रखने के लिए इतना कुछ कर रहे हो।
और मीना, तुम चिंता मत करो, वो ज़मीन पर मैं काम करके उस ज़मीन को फिर से उपजाऊ बना दूँगा।
हाँ, मैं भी आपकी मदद करूँगी। अगले दिन रामू और मीना अपने खेत पर पहुँचते हैं। खेत की पूरी मिट्टी बंजर थी। रामू और मीना मिलके खेत को जोतने लगते हैं। पूरे दिन खेत में काम करने के बाद रामू और उसकी पत्नी मीना अपने घर लौट जाते हैं। घर आते ही मीना खाना बनाती है और वो दोनों खाना खाने के बाद अपने कमरे में आराम करने चले जाते हैं। सुनो जी, कुछ दिन की बात और है ना, फिर हमारे खेत भी उपजाऊ हो जाएँगे और हम भी उन पर खेती कर सकेंगे।
हाँ मीना, उम्मीद तो यही है।
वो दोनों इतने थके हुए थे कि बात करते करते वो कब सो जाते हैं उन्हें पता नहीं चलता। अगले दिन वो फिर से खेत को जोतने के लिए चले जाते हैं।
अब जाकर ये ज़मीन थोड़ी ठीक लग रही है। बस पानी के ट्यूबवेल से खेत में पानी आने का रास्ता बना देता हूँ।
रामू पानी के ट्यूबवेल से पूरे खेत में पानी आने का रास्ता बना देता है। पूरे खेत में पानी का रास्ता बनाने के बाद रामू ट्यूबवेल को खोल देता है और पूरे खेत में पानी आने लगता है।
मीना, बस अब हम कुछ ही दिनों में बीज बो सकेंगे अपने खेतों में।
हाँ जी, अब लग रहा है हमारे खेतों में जल्द ही फ़सल उगेगी। उनकी इतने दिन की मेहनत के बाद अब उनकी ज़मीन उपजाऊ लगने लगी थी। रामू बाज़ार से बीज लेकर आता है। जब रामू घर आता है तो देखता है कि मीना की तबीयत बहुत खराब थी।
अरे मीना, तुम्हें तो बहुत तेज बुखार है, तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाना होगा। मगर मेरे पास जो पैसे थे, उन पैसों से तो मैंने बीज खरीद लिए हैं।
अरे, आप यूँ ही चिंता कर रहे हो, मैं आराम करूँगी तो सुबह तक ठीक हो जाऊँगी। रामू के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो अपनी पत्नी का इलाज करा सके, इसलिए वो अपने बड़े भाई श्यामू से मदद मांगने के लिए उसके घर जाता है।
भैया, मीना की तबीयत बहुत खराब है, उसे डॉक्टर को दिखाना होगा, मगर मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। मुझे कुछ पैसे दे दीजिए, मैं आपके सारे पैसे एक महीने में लौटा दूँगा।
अरे ठीक है, मैं तुझे पैसे दे दूँगा, मगर इस पैसों पर मैं ब्याज लूँगा। मैं तुझे पाँच हज़ार रुपए दे देता हूँ। मुझे एक महीने के बाद ब्याज सहित पूरे सात हज़ार रुपए चाहिए। अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो हर महीने ब्याज बढ़ता रहेगा।
क्या भैया, इतना ज़्यादा ब्याज?
अरे तुझे लेने हैं तो ले, वरना मत ले। रामू अपने भैया से पैसे ले लेता है और उन पैसों से मीना को डॉक्टर को दिखाकर लेकर आता है। कुछ ही दिनों में मीना डॉक्टर की दवाई से ठीक हो जाती है। रामू खेत में बीज डालने जा रहा था, तभी पीछे से मीना रामू को आवाज़ देकर रोकती है। रुकिए जी, पिताजी का कमरा साफ़ करते वक्त उनके बक्से से मुझे ये थैले में धनिया के बीज मिले हैं, इनको भी खेत में डाल देना। रामू मीना से वो धनिये के बीज ले लेता है और अपने खेतों में चला जाता है। खेत पर आते ही रामू खेतों में बीज बोने लगता है। पहले वो बाज़ार से जो बीज लाया था, वो सारे खेत में बो देता है। फिर जो मीना ने बीज दिए थे, उनमें से भी कुछ बीज खेतों में डाल देता है। जब रामू पूरे खेत में बीज बो देता है तो शाम को वो अपने घर लौट जाता है। अगले दिन रामू अपने खेत में जाता है तो वो देखता है कि उसके खेत में फ़सल लहरा रही थी। रामू को अपनी आँखों पर भरोसा नहीं हो रहा था।
अरे ये क्या, मैं कोई सपना देख रहा हूँ या ये सच है? मैंने कल ही तो बीज बोए थे और आज फ़सल इतनी बड़ी भी हो गई।
रामू ये देखकर बहुत खुश हो गया और वो अपनी फ़सल की कटाई शुरू कर देता है।
चलो, पूरी फ़सल की कटाई तो हो गई, बस अब धनिया भी काट लेता हूँ, इन्हें भी कल सुबह बाज़ार में बेचकर आ जाऊँगा।
रामू शाम को वापस अपने घर लौट जाता है। जब वो मीना को ये बात बताता है तो मीना भी बहुत खुश हो जाती है। अगले दिन सुबह बाज़ार जाने के लिए जब रामू उठता है तो देखता है कि जो हरा धनिया उसने बाज़ार में बेचने के लिए काटा था, वो हरा धनिया एक सोने में बदल गया था। ये देखकर रामू दंग रह जाता है।
मीना, जल्दी आओ, अरे यहाँ देखो ये क्या है। मीना, मुझे अब समझ आया कि हमारी एक ही दिन में फ़सल कैसे उग गई। ये सब जादुई हरे धनिये का कमाल है। जो बीज तुमने मुझे दिए थे वो जादुई बीज थे, उन्हीं की वजह से हमारी फ़सल जल्दी उग गई। और देखो ना, ये हरा धनिया जो मैं खेत से लाया था, ये सोने में बदल गया है।
<laughs> हाँ जी, आप बिल्कुल सच कह रहे हो, ये सच में जादुई हरा धनिया है। ये तो सच में चमत्कार हो गया है। बस तब से रामू पूरे खेत में हरे धनिया की खेती करने लगा और वो हरा धनिया काटने के बाद जब अपने घर लाता तो वो हरा धनिया सोने में बदल जाता और फिर रामू उस सोने को सुनार के पास लाकर बेच देता। रामू के घर के हालात धीरे धीरे सुधरने लगे थे। रामू ने जो पैसे अपने बड़े भाई श्यामू से उधार ले रखे थे, वो पैसे रामू ब्याज सहित उसे लौटाकर आता है। ऐसा करते करते रामू ने आसपास के कई खेत खरीद लिए और उनका कच्चा घर भी अब पक्के घर में बदल जाता है। इस तरह जादुई हरे धनिये की वजह से रामू का जीवन पूरी तरह से बदल गया था। एक बार की बात है, नेहा नाम की लड़की अपने माता पिता के गुजर जाने के बाद अपने चाचा चाची के साथ रहती थी। नेहा के चाचा चाची बहुत ही बुरे और कठोर स्वभाव के इंसान थे। वो नेहा के बालिक होने का इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि नेहा के पिता ने अपनी जायदाद नेहा के नाम लिखी हुई थी और उसके मुताबिक नेहा के 18 साल होते ही सारी जायदाद नेहा के नाम हो जाएगी। नेहा के चाचा चाची उसकी सारी जायदाद अपने नाम करवाना चाहते थे। पता नहीं ये कमबख्त अठारह साल की कब होगी और ये कब हमारे घर नाम होगा। मुझसे तो ना और इंतज़ार नहीं होता।
अरे सब्र करो भाग्यवान, सब्र करो, बस कुछ महीने और, फिर ये जल्द ही घर हमारे नाम हो जाएगा।
नेहा बहुत ही सुंदर और स्वभाव से बहुत ही सीधी लड़की थी। आसपास के लोग भी उसकी बहुत प्रशंसा करते थे। नेहा के चाचा चाची जितना बेटे अपने रोहित से प्यार करते थे, उतना ही वो नेहा से चिढ़ते थे। नेहा की चाची नेहा से घर का सारा काम करवाती थी। अरे देखो महारानी कैसे ठाट से बैठी हुई है, घर की सफ़ाई कौन करेगा? चाची, मैं अभी तो साफ़ सफ़ाई करके बैठी थी। अरे हाँ तो किचन के बर्तन कौन साफ़ करेगा? चल खड़े होकर जल्दी से किचन के बर्तन साफ़ करके आ। काम काज कुछ करना नहीं है, महारानी से आराम करवा लो। ठीक है चाची, मैं अभी किचन के बर्तन साफ़ करती हूँ। नेहा के चाचा चाची का बेटा रोहित भी उन्हीं की तरह बहुत चालाक था। वो नेहा से बहुत नफरत करता था। अगर नेहा गलती से भी उसके सामान को छू देती थी तो रोहित उसे बहुत डांटता था। नेहा को उन सबकी बातों का बुरा तो बहुत लगता था, मगर क्या करे, वो मजबूर थी।
नेहा अपने ही घर में नौकरों की तरह रहती थी। उसकी चाची उसे खाना भी बचा कुचा ही देती थी। इतना सब होने के बाद भी नेहा खुश रहने की कोशिश करती थी। बचपन में नेहा का बहुत अच्छा दोस्त था रोहन, मगर उसके पिता का दूसरे शहर में ट्रांसफ़र होने के बाद वो वहाँ से चला गया था। तब से नेहा का कोई दोस्त नहीं था। वो अपने आप को बहुत अकेला महसूस करती थी। नेहा जब भी खुश या दुखी होती थी तो वो अपने माता पिता की तस्वीर को देखकर बातें किया करती थी। माँ, पिताजी, मुझे आपकी बहुत याद आती है। काश आप मेरे साथ होते। चाचा चाची बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। वो मेरे साथ बहुत बुरा व्यवहार करते हैं। पता नहीं मैं मैं कभी भी बाकी लोगों की तरह ज़िंदगी जी भी पाऊँगी या नहीं। एक दिन नेहा अपने बगीचे में पौधों को पानी दे रही थी। तभी अचानक से एक चिड़िया नेहा के पास आकर गिर जाती है। उस चिड़िया के पंख पर चोट लगी हुई थी। अरे, इस चिड़िया को तो बहुत चोट लगी है। मुझे जल्द ही इसकी चोट पर कुछ लगाना होगा। नेहा चिड़िया के पंखों पर दवाई लगाती है और एक कटोरी में उसे पानी पिलाती है। वो चिड़िया उड़ने की कोशिश करती है, मगर उड़ नहीं पा रही थी, क्योंकि उसे काफ़ी चोट लगी हुई थी। तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें जल्द ही ठीक कर दूँगी और फिर से तुम भी बाकी चिड़ियों की तरह उड़ने लगोगी। कुछ दिन तक नेहा उसकी देखभाल करती है। रोज उसे दवाई लगाती है, उसे खाना खिलाती है। कुछ ही समय में वो चिड़िया ठीक होने लगती है और एक दिन वो चहकते हुए उड़ने लगती है। चिड़िया की आवाज़ सुनकर नेहा उसके पास आती है। <laughs> अरे वाह, तुम तो फिर से उड़ने लगी। मैंने कहा था ना, मैं तुम्हें जल्दी ठीक कर दूँगी। नेहा को देखते ही वो चिड़िया अपने असली रूप में आती है। वो चिड़िया कोई और नहीं, बल्कि एक सुंदर सी परी थी। हेलो नेहा, शुक्रिया मेरी मदद करने के लिए। अरे, क्या? तुम तो अभी एक चिड़िया थी और तुम्हें मेरा नाम कैसे पता? तुम कौन हो? नेहा, मेरा नाम सोनपरी है। मैं परी लोक से आई हूँ। धरती लोक पर अगर कोई मुसीबत में होता है तो मैं उसकी मदद करने आ जाती हूँ। मैं तुम्हारी परीक्षा ले रही थी और तुम उसमें सफल हुई हो। मैं तुम्हें एक जादुई पुदीने का पौधा देती हूँ। तुम इससे कुछ भी दो इच्छाएँ मांग सकती हो।
अगर मैं जादुई पुदीने के पौधे से कुछ भी मांगूँगी तो क्या वो सच में पूरा हो जाएगा? हाँ, मगर ध्यान रहे, तुम एक दिन में जादुई पुदीने से एक ही इच्छा मांग सकती हो। इतना कहते ही वो परी वहाँ से गायब हो जाती है और परी के जाते ही वो जादुई पुदीने का पौधा वहाँ आ जाता है। नेहा जादुई पुदीने के पौधे को अपने कमरे में ले आती है। नेहा सोच में पड़ जाती है कि वो जादुई पुदीने से क्या मांगे। मेरे पास पहनने के लिए अच्छे अच्छे कपड़े नहीं हैं, क्या मुझे नए नए कपड़े मिल सकते हैं? जैसे ही नेहा जादुई पुदीने के पौधे को ऐसा कहती है, तभी तुरंत नेहा की पुरानी ड्रेस एक सुंदर सी ड्रेस में बदल जाती है और नेहा की अलमारी में ढेर सारे कपड़े आ जाते हैं। नेहा ये देखकर बहुत खुश हो जाती है। अरे वाह, मेरे पर ये ड्रेस कितनी सुंदर लग रही है और मेरी अलमारी में भी कितनी सुंदर सुंदर ड्रेस है। इन्हें पहनने के बाद मैं बहुत सुंदर लगूँगी। नेहा अपने कपड़ों को देख ही रही होती है कि तभी नेहा की चाची उसे काम के लिए बुला लेती है। नेहा अपनी अलमारी बंद करके घर के कामों में लग जाती है। ए लड़की, ये नए नए कपड़े कहाँ से लेकर आ रही है? और बताना जरा कहाँ से आए तेरे पास ये? घर से पैसे चुरा कर तो ये सब नहीं ला रही है ना? नहीं नहीं चाची, मैंने कुछ पैसे जोड़ रखे थे, उन्हीं पैसों से ये कपड़े लेकर आई हूँ। ठीक है ठीक है, चल अपना काम कर।
अरे भाग्यवान, ये तुम क्या कर रही हो? अगर इसे इस बात का बुरा लग गया और ये घर से चली गई तो हमारे करे कराए पर पानी फिर जाएगा। अरे बस दो दिन की बात है और इससे प्यार से पेश आ जाओ।
नेहा इस बात से अनजान थी कि उसके 18 साल के होते ही उसके चाचा चाची उसे घर से बाहर निकाल देंगे। दो दिन पूरे होते ही नेहा 18 साल की हो जाती है। उसके चाचा चाची चालाकी से घर के कागजात पर उसके साइन करवा लेते हैं और वो घर उनके चाचा चाची के नाम हो जाता है। घर नाम होते ही वो नेहा को घर से बाहर निकाल देते हैं। नेहा उनके सामने बहुत रोती और गिड़गिड़ाती है, मगर उन्होंने नेहा की एक बात नहीं सुनी। नेहा अपने बैग में कुछ कपड़े और जादुई पुदीने के पौधे को लेकर वहाँ से चली जाती है।
चलते चलते नेहा गांव से दूर एक जंगल में पहुंच जाती है। नेहा थककर एक पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगती है। कुछ देर बाद नेहा को याद आता है कि उसकी आखिरी इच्छा बची हुई है। वो जादुई पुदीने के पौधे को अपने बैग से निकालती है और उससे अपनी आखिरी इच्छा मांगती है। <laughs> मेरी आखिरी इच्छा है मुझे मेरे सपनों का राजकुमार मिल जाए, जिसके साथ मैं अपना सारा जीवन हंसी खुशी बिता सकूं। इतना कहते ही वो जादुई पुदीने का पौधा वहां से गायब हो जाता है और नेहा का बचपन का दोस्त रोहन वहां आ जाता है। वो नेहा को अपने साथ अपने घर ले जाता है। कुछ समय के बाद नेहा और रोहन शादी कर लेते हैं और अपना जीवन हंसी खुशी बिताने लगते हैं। और दूसरी तरफ उसके चाचा चाची का बेटा रोहित कुछ सालों बाद पैसों की लालच की वजह से अपने ही माता पिता को घर से बाहर निकाल देता है।